नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल lalji fashion studio में। Aaj ki video me ham seekhenge jodhpuri coat कैसे काटते हैं। इसको बंद गले का कोट भी कहते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। ये हमने कपड़ा बिछा लिया है, कपड़ा इसका एक साठ है। तो सबसे पहले इसका नाप समझ लेते हैं। लंबाई इसकी सत्ताईस है, सीना पैंतीस है, सेंटर साढ़े इकतीस है, पेट साढ़े बत्तीस है, हिप छत्तीस है, शोल्डर साढ़े सोलह है, गला इसका साढ़े चौदह है और इसकी क्रॉस बैक पंद्रह है। ये जोधपुरी कोट है, नीचे से गोल है। तो आइए शुरू करें। सबसे पहले ऊपर एक सीधी लाइन खींच लेंगे। इसके बाद एक इंच की लाइन, एक इंच नीचे एक लाइन और खींच लेंगे। इसके बाद यहाँ से हम इंची टेप रखेंगे। तो सबसे पहले लंबाई का मेजर करेंगे। लंबाई हमारी सत्ताईस है तो इसको हम सत्ताईस ही रखेंगे। यहाँ से दो इंच का मार्जिन लेंगे और ये पेट का निशान लगाएंगे हम। तो लंबाई का आधा साढ़े तेरह प्लस इसमें ढाई इंची प्लस करेंगे तो ये सोलह पे आएगा। सीना हमारा पैंतीस है तो पैंतीस का चौथा हुआ पौने नौ। इसको हम आधा इंची लूज रखेंगे तो ये सवा नौ पे आएगा। यहाँ से हम डेढ़ इंची ऊपर एक निशान लगाएंगे तो ये सवा आठ पे आएगा। शोल्डर डाउन करेंगे हम इसका डेढ़ इंच में एक सूत कम। अब इन लाइनों को हम सीधा करेंगे। इसके बाद हम बैक का निशान लगाएंगे साइड सिलाई का। तो यहाँ पे हम दो इंची लगाएंगे निशान, यहाँ भी दो इंची, यहाँ पे हम डेढ़ इंची निशान लगाएंगे और यहाँ पे एक इंची निशान लगाएंगे। इसके बाद सीधी पटरी से इसको हम सीधा करेंगे और सेप पटरी से इस निशान को और इसको मिलाएंगे और उसके बाद इस निशान को और इसको मिलाएंगे। गला हमारा साढ़े चौदह है तो इसमें हम तीन इंच में एक सूत कम लगाएंगे। अगर चौदह होता तो हम पौने तीन लगाते, पंद्रह होता तो तीन लगाते। और यहाँ से दो सूत नीचे निशान लगा के इसको राउंड बना देंगे। इसके बाद शोल्डर है हमारा साढ़े सोलह, तो साढ़े सोलह का आधा हुआ सवा आठ, और इसमें आधा इंची सिलाई के लिए मार्जिन लिया हमने। इस लाइन पे हम क्रॉस बैक का निशान लगाएंगे। क्रॉस बैक हमारी पंद्रह है तो पंद्रह का आधा हुआ साढ़े आठ, साढ़े सात, और इसमें हम आधा इंची सिलाई के लिए मार्जिन देंगे। पेट हमारा है साढ़े बत्तीस, तो साढ़े बत्तीस का छठवां हिस्सा सवा पाँच इंच हुआ, इसमें हम डेढ़ इंची प्लस करेंगे तो ये हुआ पौने सात। और यहाँ से हम पौने सात से आधा इंची बढ़ाएंगे यहाँ पे हिप के लिए, तो हिप का निशान इस इस लाइन से दो इंच ऊपर लगाएंगे तो ये हमारा है पौने सात, तो यहाँ पे हम सवा सात पे निशान लगाएंगे और ये डेढ़ इंची चाक के लिए, लंबाई इसकी सत्ताईस है तो इसका हम साढ़े सात इंची चाक तैयार रखेंगे। इसके बाद हम सेप पटरी से ये सारे निशान लगा लेंगे। इस निशान से आधा इंच दूर निशान लगाना है ये वाला, देखिए ऐसे, और फिर ये निशान लगाना है और ये निशान लगाना है। दोस्तों बैक के निशान लग गए हैं। बैक दोस्तों हमारी सारे कोटों की हम एक जैसे ही काटते हैं, चाहे वो दो बटन का हो या ब्रेस्ट कॉलर हो या बंद गला हो या जोध जोधपुरी या सारे कोट की बैक एक जैसी कटेगी। तो इसको हम फिर से समझ लें। हमने सबसे पहले ये सीधी लाइन खींची, इसके बाद एक इंची नीचे एक लाइन और खींची, फिर यहाँ से हमने मेजरमेंट किया। तो देखिए यहाँ से हमने लंबाई नापी, लंबाई सत्ताईस है। इसके बाद हमने ये सत्ताईस के बाद दो इंची का मार्जिन रखा। इसके बाद हमने ये पेट का निशान लगाया, लंबाई का आधा साढ़े तेरह प्लस ढाई इंची। इसके बाद हमने ये चेस्ट की निशान लगाया, चेस्ट इसका पैंतीस है तो पैंतीस का चौथा पौना नौ, पौने नौ हुआ। इसमें हमने आधा इंची प्लस किया तो सवा नौ पे ये निशान लगाया। इसके बाद ये डेढ़ इंची ऊपर हमने एक निशान लगाया। शोल्डर डाउन किया हमने इसका डेढ़ इंच में एक सूत कम। दोस्तों शोल्डर डाउन करने का बहुत अच्छा तरीका है एक, कितना करना है कौन से कोट में, तो इसका ये है जितना हमने गला किया है तीन इंच में एक सूत कम है, इसका आधा हमें ये कर देना है। मैं ऐसे ही करता हूँ, वो मेरे सारे कोट सही आते हैं।
इसके बाद हमें शोल्डर का निशान लगाना है। शोल्डर हमारा है साढ़े सोलह, तो साढ़े सोलह का आधा हुआ सवा आठ और इसमें आधा इंच सिलाई के लिए। यहाँ पे हमें बैक का निशान लगाना है। बैक है हमारी पंद्रह इंच, तो पंद्रह का आधा हुआ साढ़े सात, इसमें हमें आधा इंची प्लस कर देना है। इसके बाद हमें पेट का निशान लगाना है। पेट है इसका साढ़े बत्तीस, तो साढ़े बत्तीस का हमने छठवां हिस्सा किया तो ये सवा पाँच आया। सवा पाँच एक सूत आएगा, लेकिन एक सूत से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। इसके बाद इसमें हमें डेढ़ इंची प्लस करना है, तो ये हमारा पौने सात आया। और हिप में और इसमें अगर ज़्यादा अंतर होता, साढ़े तीन इंच का अंतर है, तो इसमें हमने आधा इंची बढ़ाया यहाँ पे, तो ये पौने सात आया, इसको हमने सवा सात किया। इसमें अगर छः छः या सात से छः सात इंची का अंतर होता तो हम यहाँ पे पौना इंची करते, और अगर पेट और हिप बराबर होता तो इसको हम बराबर करते। तो ठीक है दोस्तों, बैक आपको समझ में आ गई होगी। तो इसकी हम कटिंग करेंगे। तो दोस्तों बैक हमारी कट गई है। तो दोस्तों आशा है आपको बैक समझ में आ गई होगी और आप वीडियो देखकर बैक काट सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर कुछ समझ में ना आया हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इस वीडियो के अगले भाग में हम देखेंगे जोधपुरी कोट का सामना कैसे काटते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों।